Study IQ IS, अब तयारी हुई, अफोर्ड़बल इंकम टैक्स भरने वाले लोगों की संख्या देश की कुलाबादी का मातर 1% हिस्सा थी, एक डेवलपिंग नेशन होने से सरकार के लिए टैक्स कलेक्शन एक बेहत महत्वपूर्ण बिंदू है, इतने बड़े देश के सोशल सेक्टर चलेंजस को हैंडल करने से लेकर अपने टॉक्सिक नेबर्स की ओर से आने वाले सेक्क्योर्टी चलेंजस को डील करने तक, टैक्स के रूप में आने वाला रिवेन्यू सरकार की वेरियस पॉलिसीज को डिसाइड करता है, लेकिन जैसा कि हमने देखा, हमारे देश में इंकम टैक्स का बेस बहुत नेरो है, जिस व आपने कभी भी इंकम टैक्स रिटन फाइल किये हैं, तो आपको पता होगा कि टैक्स कंप्लाइंस अपने आप में कितना बड़ा नाइट मेर है, बिना CA की एडवाइस के टैक्स सेव करना एक आम आदमी के लिए लगभग नामुम्किन है, जिस तरह इंकम टैक्स सेविंग के लिए आम आदमी को CA या financial advisor की मदद लेनी पड़ती है, ठीक उसी तरह हमारे देश में काम कर रही micro, small, medium या किसी बड़ी company को भी अपने टैक्स पता करने के लिए professionals hire करने पड़ते हैं, ऐसा ऐसे लिए कि हमारी देश की tax regime इतनी ज़ादा complicated है कि मिना किसी professional के इसे समझ पान बेहद मुश्किल है, लेकिन thankfully आज देश में परिस्थितियां कुछ और है, आज देश में taxes को लेकर complications में थोड़ी कमी आई है, वही साथ ही taxes को pay करने के procedure में भी clarity आई है और इसका कारण है GST, यानि goods and services tax का implement होना, GST ने इंडिया में tax compliance और ease of doing taxes को revolutionize करके रख दिया है, ले दोस्ता हमारे आज के इस वीडियो discussion में हम बात करने वाले हैं कि GST आखिर है क्या, क्या है GST के पीछे की philosophy, क्या है इंडिया में GST की journey, इसके advantages और disadvantages क्या है, क्यों कुछ political parties इसे गबबर सिंग tax के नाम से बलाती हैं, लेकिन आगे बढ़ने से पहले में आपको बता दूँ क इस वीडियो की importance, UPSC मेंस के GST के लिहाद से काफी जादा है, इसके बारे में हम वीडियो के अंत में और भी बात करेंगे पर फिलहाल के लिए, अपने discussion को हम आगे बढ़ाते हैं अभी नहीं तो कभी नहीं दोस्तो UPSC pre-press mains के लिए study IQ का last life foundation batch launch हो चुका है, जिसमें कुछ ऐसे unique features हैं जो आपको कहीं नहीं मिलेंगे 900 plus hours का live content, UPSC के iron gate यानि prelims में आपको परिपक्त करने के लिए prelims के practice questions दिए जाएंगे आपके mains के answer में different dimension side करने के लिए और आपके सोचने के तरीके में different perspective side करने के लिए mains की answer writing practice करवाई जाएगी और आपके doubts को किसी भी समय clear करने के लिए आपको एक game changing feature मिलेगा जो है one to one mentorship जिसके इंतरगत आपको एक mentor allot के जाएंगे जिनके साथ आप academic और non academic doubts कभी भी clear कर सकते हैं और regular basis पे former and working bureaucrats के साथ group mentorship भी इन batches का important feature है और दोस्तों यह सब कुछ आपको मिल सकता है मात्र 18,999 के super discounted price पे अगर आप AG live coupon code यूज करते हैं इन batches में classes की शुरुआत 18th of October, evening 6 PM से हो रही है तो अब आप भी अपने UPSC की तैयारी की तरफ एक final कदम उठाइए और AG live coupon code को यूज करके दिश के सर्वश्रेस्ट UPSC live batches को जॉइन करिए बाकि सभी updates के लिए आप मुझे मेरे social media handles पे follow कर सकते हैं दूसर GST को पहली बार year 1954 में फ्रांस में introduce किया गया था फ्रांस के लावा न्यूजिलेंड ने 1986 में, कैनाडा ने 1991 में, सिंगापोर ने 1994 में, और मलेशिया ने 2015 में GST को implement किया था इंडिया में GST का आइडिया सबसे पहली बार साल 2000 में, फॉर्मर प्राम मिनिस्टर अटल भिहारी वाचपे और उनके economic advisory panel के बीच एक meeting के दौरान प्रपोस किया गया था इस panel में, फॉर्मर RBI गवर्नर, सीरंगा राजन, बिमल जलान, आईजी पटेल जैसे economics के बड़े बड़े दिगध शामिल थे आईडिया को आगे ले जाने के लिए एक committee बनाई गई, जिसका नेतरत्व, West Bengal के former finance minister असीम दास गुपता को सौपा गया इसके बाद साल 2004 में, विजय एल केलकर के अंडर एक task force पनाई गई, इस task force ने इस बात पर मोहर लगाई कि इंडिया के existing tax structure में बहुत सी खामिया है जिने दूर करके एक नए system को अपनाना बेहत जरूरी है, इसी तरह फरवरी 2005 में तबके finance minister पीचे दमरम ने पहली बार कहा कि इस पूरे देश में एक uniform GST structure को implement करना सरकार का medium to long term goal है जो संपूर्ण production distribution chain को cover करेगा इसी के चलते budget session 2005-06 में finance minister ने 1st April 2010 को GST introduction की deadline के तौर पर announce कर दिया, वहीं जुलाई 2009 में तबके finance minister प्रिणा मुखरजी ने GST system का basic skeleton भी announce कर दिया था इसी साल नौंबर में असिमदास गुपता कमिटी ने GST रेजीम पर first discussion paper को इस उम्मीद के साथ release किया कि एक healthy debate के जरीए सभी stakeholders से input लिया जा सके फरवरी 2010 में government ने एक mission mode project introduced किया इसके तहत states के commercial taxes का computerization करके GST की foundation रखी जा सके इसके लिए 1133 करोड का budgetary outlay भी रखा गया साथी GST implementation की deadline को एक साल के लिए बढ़ा दिया गया यानि अब GST को implement करने की date April 2011 तक extend कर दी गई मार्च 2011 में UPI की सरकार ने GST के introduction के लिए 115th constitutional amendment bill पेश किया दोस्तों हम यहाँ आपको यह बता दें कि क्योंकि taxation के principles constitution में enshrined है और यह principles federal structure के अनुसार है इसलिए इने बदलने के लिए constitutional amendment की जरुवत पड़ती है जिसे at least 50% states को भी ratify करना पड़ता है सिर्फ एक ordinary bill के जरिए इस तरह के changes को करवाना संभव नहीं है लेकिन opposition parties के protest के बाद इस bill को further parliamentary scrutiny के लिए standing committee को भेज दिया गया opposite parties ने central government की GST dispute authority की उपर additional powers और compensation amount को लेकर कुछ विरोध जता है दोस्तों सारे terms का मतलब आगे वीडियो में clear हो जाएगा October 2013 में गुजरास सरकार ने इस bill को oppose किया क्योंकि destination based होने के कारण state को करीब 14,000 करोड पर एनम का नुकसान expected था इस वज़े से state center के साथ compensation टैग करना चाह रहे थे माई 2014 में parliament dissolve होने के साथ ही constitutional amendment bill lapse हो गया इसके बाद इसी सारे नरेन मोदी लेट बीज़ेपी government पावर में आई और यहां से GST की दिशा में एक नई पहल शुरू हुई December 2014 में new finance minister late Arun Jaitli ji ने 122nd constitution amendment bill पारलेमेंट में पेश किया फिर से इस बार operation parties की protest के बाद bill standing committee को भेज दिया गया February 2015 में श्री जेटली जी ने अपने budget speech में 1st April 2016 की नई deadline को indicate किया मई 2015 में लोग सभा ने bill पास कर दिया जब state की concerns को दिहान में रखते हुए for the time being petroleum को GST के दायरे के बाहर रखने का फैसला लिया गया लेकिन अगिस 2015 में operation dominated राज सभा में यह bill पास नहीं हो सका March 2016 में श्री जेटली ने operation parties के एक demand मान ली और GST rate को किसी भी commodity के लिए 18% की उपर ना रखा गया लेकिन साथ ही future में unforeseen emergencies की वज़े से 18% की उपर जाने के लिए सरकार के पास option को श्री जेटली जिने बरकरार रखा Finally, August 2016 में Congress-led operation के साथ सहमती बनी और मोटा माटी चार amendments के बाद राज सभा में भी यह bill पास हो गया अगले ही महिने Presidential Ascent मिलने के साथ 122nd Constitutional Amendment Bill, 101st Constitutional Amendment Act बन गया और New Constitutional Provisions के अंडर 2017 में GST को लागू करने वाले चार कानून पास किये गए Central GST Act, Integrated GST, Union Territory GST Act और GST Compensation to States Act Finally, 1st of July 2017 की रात इंडिया में एक New Taxation Revolution आया और जन्व हुआ GST का आईए अब बात करते हैं Goods and Services Tax के पीछे की Philosophy और उसके Concept की दोजो दरसल टाक्स दो तरह के हो सकते हैं Direct Tax और Indirect Tax Direct Tax यानि जिस पर Tax लगाया जाएगा वही उस Tax को भरेगा इसका सबसे Easy Example है Income Tax दूसरा है Indirect Tax यानि जिस पर Tax लगाया जाएगा वो Tax औरों से वसूल करके सरकार को देगा जैसे Restaurant पर लगने वाला VAT GST एक Indirect Tax है क्योंकि ये लगाया जाता है Retailer, Manufacturer या Service Provider पर और वो ये Tax Consumer से लेकर सरकाल को देते हैं दूस्तों GST की Basic Philosophy One Nation One Tax की है ताकि Tax Legislations और Administration को Easy to Understand and Easy to Comply बनाया जा सके ताकि सरकारी Tax Inspectors के पास Disraction कम होगा जिससे So-called Tax Terrorism से देश की Economic को छुटकारा मिले और Ease of Doing Businesses बढ़ाने से Economic Growth को बढ़ावा मिलेगा साथी GST का Implementation Taxation के Pre-Existing Constitutional Principle से 360 डिगरी चेंज था वहीं GST के Implementation से पहले फेडरलिजम के चलते Center और States के बीच के Taxation Laws क्लियरली डिमार्केटेट थे जो अकसर States और Center के Fiscal Power टेसल का कारण बनते रहते थे इनी सब कारणों के चलते GST को Implement किया गया लेकिन GST को लाने के और भी बहुत से कारण जिम्मेदार थे Reason No.1 GST Value Addition Based Multi-Stage Tax भी है यानि किसी भी कॉमरिटी को बनाने से लेकर उसे मार्केट में सेल करने तक वो कॉमरिटी बहुत से प्रोसेस से गुजरती है जिने हम Inputs और Outputs कहते हैं GST एक ऐसा Tax है जो Input और Output Cost के बीच के Difference पर Apply होता है जबकि VAT के अरावा इससे पहले के सभी Indirect Taxes पूरी तरह Output Value पर Apply होते थे Reason No.2 GST एक Destination Based Tax है इसका मतलब GST एक ऐसा Tax है जो किसी भी Good या Service की Final Destination यानि Final Consumer पर ही Impose होता था Consumer से पहले के सभी Participants को Input Tax Credit के रूप में उनके द्वारा दिया गया Tax Refund के रूप में मिल जाता है Reason No.3 GST एक Comprehensive Tax है ऐसा इसलिए क्योंकि इसके Implementation से पहले के सभी Central और State Level Taxes GST में ही समा गए हैं Goods और Services के बीच का Distinction खतम करके अब सभी पर सिर्फ GST ही Apply होता है हाला कि Petroleum और Alcohol को इस Sphere से दूर रखा गया है दोस्तों इंडिया में Federalism के चलते GST के लिए एक Unique Arrangement Create किया गया है इंडिया में Implement हुआ GST सिस्टम असल में एक Dual System पर Based है जो Center और States या फिर Union Territories आपस में मिलकर लिवाई करते हैं Center का Component है CGST और State का है SGST और Union Territories का है UTGST इसके लावा Interstate Trade पर Center Integrated GST यानि IGST भी लवाई किया जाता है साथ इस सिस्टम की Proper और Smooth Working के लिए एक CGST काउंसल भी Create की गई है जिसमें Central Ministers के साथ State के Ministers भी होंगे इस काउंसल में Democratic Decision Making के थूँ GST Rates, Thresholds, Exemptions और Un-Future Decide किये जाएंगे अगर Economic की Point of View देखें तो GST Double Taxation या Cascading Taxation को Eliminate करता है ऐसा इसलिए क्योंकि GST सिर्फ Value Addition पर Apply होता है ना कि Output Value पर एक्जामपल के लिए माल दीजे आपने केक बनाने के लिए 10 रुपीज टाक्स की Bread खरे दी और उस पर 10% टाक्स दिया यानि 10 रुपे वाली Bread पर 1 रुपे टाक्स अब माल लिजे कि उस Bread से आपने केक बनाया और उस केक का Price 50 रुपीज रखा अब जो Consumer उस केक को Purchase करने आएगा वो उस केक पर 10% टाक्स देगा यानि 5 रुपे तो केक के Value हो गई 55 रुपीज लेकिन 50 रुपे के उस केक में 1 रुपीज का Bread वाला टाक्स भी इंक्लूरिड है जो End Consumer पर फिर से Imposed हो रहा है यानि End Consumer डबल टाक्स पे कर रहा है GST इन सभी Problems को Eliminate करता है GST रेजीम में सिर्फ Final Product पर टाक्स लगाया जाता है जबकि पहले Pay किया गया Tax Input टाक्स क्रेडिट के रूप में refund कर दिया जाता है यानि Bread पर दिया गया 1 रुपे का टाक्स भी केक बेशने वाले को refund किया जाएगा और Consumer को केक मिलेगा 49 प्लस 10% टाक्स यानि 53.9 रुपीज का ऐसे में क्योंकि टाक्स में further taxation नहीं होना मार्केट लॉज टाक्स रेट्स और प्रोसीजर्स में across the states uniformly होनी की वज़े से अब one nation one tax one market को objective पूरा हुआ है इसी की वज़े से देश में ease of doing business बढ़ा है और साथ ही states के बीच investment को लेकर tax force के बजाए competition merit आई है इस कारण states के बीच resources efficiently allocate हो पाएंगे यानि जहाँ process के efficiency ज़ादा होगी वहीं investment के जरीए unit setup के जाएंगे साथ ही compliance और final cost कम होने के कारण Indian goods export market में ज़ादा competitive भी हो सकेंगे जिससे forex earnings में इजाफा देखने को मिलेगा GST के सबसे बड़ी खासियत इसका self-policing nature है जिस कारण tax evasion करना disadvantageous हो जाता है दरसल GST में input credit क्लेम करने के लिए आपके supplier की GST tax invoice ज़रूरी है अगर supplier GST registered नहीं है या उसने GST pay नहीं किया है तो receiver को input credit नहीं मिलेगा इसी वज़े से किसी भी stage पर evasion automatically check हो जाता है साथ ही GST returns फाइल करने के लिए एक online system create किया गया है जिसका नाम GST network यानि GSTN है faceless assessment की वज़े से inspector राज का खात्मा हुआ है और ease of compliance बहतर हुआ है इसके लावा GST overall एक simpler system of taxation है जिसमें exceptions और exemptions जैसे अपवाद की संख्या कम है अगर consumer के point of view से देखा जाए तो cost of compliance में reduction और tax burden कम होने से inflation कम होगा जिसका फाइदा कम महिंगाई के रूप में consumers को मिलेगा साथी small scale retailers जिनका turnover 40 lakh रुपे सालाना तक है उनको GST से exempt रखा गया है consumers को ऐसे retailers से खरिदारी में low cost का benefit मिल रहा है साथ ही हम सब के लिए bill पर लगाए गए taxes को समझना आसान हो गया है दोस्तो GST अपने आप में एक revolution है लेकिन कुछ opposition parties की माने तो GST goods and services tax नहीं बलकि गबबर सिंग tax है आज opposition parties ये claim करती हैं कि GST का concept तो खराब है ही लेकिन government की तरफ से इसका implementation और भी जादा खराब रहा है तो चलिए देखते हैं कि इस बात में कितनी सचाई है GST returns फाइल करने के लिए और input credit claim करने के लिए detailed account keeping ज़रूरी है बहुत से चोटे businesses के पास ना accounting की knowledge है और ना digital literacy इस वज़े से इन कामों के लिए professionals hire करने पड़े इस वज़े से cost of business increase हुई है बहुत से banks और manufacturers को इस वज़े से नुकसान उठाना पड़ा क्योंकि उन्हें e-filing, e-way bill और invoicing के इस नए system से familiar होने में समय लगा initial days में GSTN और e-way bill के online platforms में technical glitches भी देखने को मिले कुछ cases में GST के अंडर compliance cost में increase भी हुआ अब GST returns में करीब 37 returns per year file करने पड़ते हैं जबकि पहले ये सिर्फ 3 पर month और एक annually था मही जिनके operations across states होते हैं उनके लिए ये number of returns और ज़्यादा increase हो जाते हैं क्योंकि उन्हें हर state में SGST की returns separately file करनी होती है साथ ही one nation one tax की GST की original philosophy के against file file GST के 4 rates है 5, 12, 18 और 28% वहीं drinking alcohol, petroleum products और electricity को file file GST regime के बाहर रखने के कारण multiple taxes भी exist करते हैं अगर services sector की बात करें तो जातर services पर 18% tax लगाया जाता है जबकि इसके पहले लगने वाले service tax 14% plus 1% CIS यानी 15% था ऐसे में ये बात भी inflation कम करने के aim के against जाती दिखाई पड़ती है दोस्तों GST destination based होने का मतलब है इसका consumption based होना इस वज़े से consuming state के collections में फायदा हो रहा है जबकि manufacturing states जहाँ population या urbanization कम है नुकसान में है इस वज़े से GST compensation के लिए अलग से provisions बनाए गए है जो इस पूरी process में further complications पैदा करते हैं Services में अकसर तीन या उससे ज़्यादा parties involved रहती हैं और इस case में IGST और SGST कैसे apply होंगे इसके लिए place of supply rules काफी complicated हैं जो compliance cost को उपर push करते हैं GST के अंडर input tax credit claim करने के लिए बहुत सी शर्ते रखी गई है Buyer को supplier से tax invoice receive होनी चाहिए और साथ ही invoice goods या services पर भी supplier ने अपना GST सरकार को pay कर दिया होना चाहिए और supplier में GST returns file कर दी होनी चाहिए इन conditions की वज़े से बड़े manufacturers और original equipment manufacturer यानि OEMs जो buyer होते हैं उन पर अपने vendors की tax compliance की additional responsibility आ जाती है अगर supplier ने अपने taxes pay नहीं किये तो buyer को अपने tax share के साथ साथ supplier का share भी pay करना पड़ेगा अगर किसी वज़े से later stages में supplier की documentation में discrepancies मिलती है तो buyer को interest के साथ tax credit सरकार को वापस करना होगा इस वज़े से बड़े manufacturers को भी एक तरह से tax police का रोल निभाना पड़ता है इसके लावा MSMEs और startups exercise regime के अंडर 1.5 करोड के turnover तक tax payment से exempt थे लेकिन GST regime में ये limit 40 lakh set की गई है इस वज़े से small industries के लिए दिक्कते बढ़ गई है तो दोस्तों आज हमने जाना कि कैसे इतने सालों की महनत मशक्कत के बाद एक बड़ा economic reform इंडिया में लाया जा सकता है लेकिन अभी भी GST में बहुत से improvement का scope है जैसे कि multiple slabs का rationalization किया जा सकता है आज GST के 28% slab में कुछ limited luxury और sin goods ही placed है जने इस slab से eliminate करने की कोशिश की जा रही है petroleum projects, consumable alcohol और electricity को भी GST regime के अंडर include करके tax complexity को कम करने की जरुवत है GST rule के बावजूद multiple tax exemptions आज भी exist करते हैं जिनके misuse का potential बहुत बड़ा है इन exemptions को limit करने की जरुवत है 0% GST attract करने वाले items को limit करके सिर्फ raw unbranded items तक limit करने की जरुवत है जो poor population जादा consume करती है ऐसा करने से tax base widen होगा GST के एंडर number of tax returns to be filled बहुत जादा है जने cost और ease दोनों point of view से कम करने की सक्थ जरुवत है वहीं GST dispute के speedy disposal के लिए state level GST secretaries और national appellate authority for advance rulings establish करने की मांग उठाई जा रही है जिस पर भी ध्यान देना आवश्यक है दोस्तों GST tax administration में एक revolution है लेकिन सब reforms के through ease of doing GST बैतर हो पाएगा और GST अपने full potential पर पहुँच पाएगा तो दोस्तों ये थी एक case study GST के उपर आपके हिसाब से वो कौन से steps हैं जो उठाई जा सकते हैं GST के implementation के improvement में या फर इसके cons को कम करने में comment section में जरूर बताईएगा और जैसे कि वीडियो के पहले भाग में आपसे बताया गया कि इस वीडियो की importance UPSC mains के लिहाद से काफी जादा है तो इसकी importance को देखते हुए एक सवाल हम आपके लिए छोड़ कर जा रहे हैं इसको आपको comment section में answer करना है and the question is explain the rationale behind implementing the GST do you agree that its implementation could have been smoother discuss and with this question my friends that's it for the video I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा और अगर पसंद आया है अपने दोस्तों के साथ share करना मत भूलेगा अब मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जै हिंद जै भारत